सुप्रबाद वेनों कक्षा दसम नौबत खाने में बादा आगे पड़ते हैं अक्सर कहते हैं क्या करें मिया इक आसी छोड़कर कहां जाएं गंगा मैया यहां बाबा विसुनात यहां बाला जी का मंदिर यहां यहां हमारे खानदान के कई पुस्तों ने सहनाई बजाई है हमारे नाना तो वहीं बाला जी मंदिर में बड़े प्रतिश्ची सहनाई वाजग रह चुके हैं अब हम क्या करें मरते दम तक यह सहनाई चुटेगी ना यह कासी जी जमीन ने हमें तालीम दी जहां से अदब पाई वे कहां और मिलेगी सहनाई और कासी से बढ़कर कोई जन्नत नहीं है इस धर्ती पर हमारे लिए कासी संस्कृति की पाड़ साला है शास्त्रों में आनन कानन के नाम से प्रतिश्चित है कासी में कालाधर हनुमान वो निर्ति विश्वनाथ हैं कासी में बिसमिल्ला खा हैं कासी में हजारों साल का इत्यास है जिसमें पंडित, कंठे माराज हैं, विद्याधरी हैं, बड़े रामदाज जी हैं, मौजदीन खां हैं और इन रशिकों से उपकृत होने वाला अपारजन समू है यह एक अलग कासी है जिसकी अगर तहजीब है, अपनी बोली है, अपने विशिष्ट लोग हैं इनके अपने उस्व हैं, अपना गम है, अपना छेहरा, अपना बनना, अपना नौहा आप यहां संगीत को भक्ती से भक्ती को किसी भी धर्म के एक अलाकार से कजरी को चैती से विशुनात को विशालाक्षी से बिश्मिल्ला खाँ को गंगाद्वार से अलग करके नहीं देख सकते अक्सर समा रहों हैं उस्सों में दुनिया कहती है ये बिस्मिल्ला खाँ है बिस्मिल्ला खाँ का मतलब बिस्मिल्ला खाँ की सहनाई सहनाई का ताथ पर बिस्मिल्ला खाँ का हाथ से आसा इतना भर की बिस्मिल्ला खाँ की फूक और फूक और सहनाई की जुदाई आवाज का असर हमारे सिर चड़ कर बोलने लगता है सहनाई में सरगम भरा है खां सहाब को ताल मालूम है राग मालूम है ऐसा नहीं कि बेताले जाएंगे सहनाई में सास उले कर निकल पड़े सहनाई में प्रवर्दिकार गंगा मया उस्ताद की नसीहत लेकर उतर पड़े दुन्या कहती है सुभान अल्ला तिस पर बिस्मिल्ला खां कहते हैं अब्दुल्लाह छोटी छोटी उपस से मिलकर एक बड़ा आकार बनता है सहनाई का कर्तब सुरू होने लगता है बिस्मिल्ला खां का संसार सुरिला होना सुरू हुआ फूक में आजान की तासिर उतरती चली आई देखते ही देखते सहनाई डेर सतक के साज से दो सतक का साज बन गई साजों की गतार में सर्ताज हो गई अमरुद्दीन की सहनाई गूज उठी उसे फकीर की दुआ लगी जिसने अमरुद्दीन से कहा था बजा बजा किसी दिन एक सिस्याने डरते खां साब को टोका बाबा आप यह क्या करते हैं इतनी प्रतिष्ठा है आपकी अब तो आपको भारत रतन भी मिल चुका है यह फटी तहमद में पहना करें अच्छा नहीं लगता जब भी कोई आता है आप इसी फटी तहमद में सबसे मिलते हैं खां साब मुस्कुराए लाड से भर कर बोले धत पगली यह भारत ततन हमें सहनाया पे मिला है लुंगिया पे नहीं तुम लोग की तरह बनाव स्रिंगार देखते रहते तो उमर ही बीच जाती हो जुकती सहनाय तब क्या खाग रियाज होता ठीक है बिट्या आगे से नहीं बहनेंगे मगर इतना बताए देते हैं कि मालिक से यही दुआ है फटा सुर्नवक से लुंगिया का क्या है आज फटी सो कल सी जाएगी सन दोजार की बात है पक्का माहल का सी भी सुनाज से लगा हुआ है अधिक्तम इलाका से मलाई वरफ बेशने वाले जा चुके हैं खाग साहब को इसकी कमी खलती है अब देसी घी में वह बात कहां और कहां वह कचोड़ी जले भी खाग साहब को बड़ी सिद्द से कमी खलती है अब संगतियों के लिए गायकों के मन में कोई आदर नहीं रहा खाग साहब अफसोच जताते हैं अब घंटों रियाज को कौन पूशता है हैरान है बिसमिल्ला खाग कहां वह कजली चैती और अदब का जमाना सच्मुझ हैरान करती है कासि पक्का माहौल से जैसे मलाई बरफ गायब गया संगीज साहित और अदब की बहुत सारी परंप्राएं लुपतों हो गई है एक सच्चे सुरसादग और सामाजी की भाती बिसमिल्ला खाग साहब को इन सबकी कमी खलती है कासि में जिस तरह बाबा विसुनात और बिसमिल्ला खाग एक दूसरे के पूरक रहें उसी तरह मुहरम ताजिया और होली अभीर गुलाल की गंगा जमनी संसकृती भी एक दूसरे की पूरक रहें अभी जल्दी ही बहुत कुछ इत्यास बन चुका है और आगे बहुत कुछ इत्यास बन जाएगा फिर भी कुछ बचा है जो सिर्फ कासी में है कासी आज भी संगीत के सुर पर जागती है उसी के थापों पर सूती है कासी में मरण भी मंगल माना जाता है कासी आनन कानन और सबसे बड़ी बात यह है कि कासी के पास उस्ताद बिस्मिल्ला खां जैसे अल्लाई और सुर्गी तमीज सिखाने वाला नाया भीरा रहा है जो हमेशा से दो कौमों को एक होने वो आपस में भाईजारे के सांथ रहने की प्रेणा देता है भारत अतन से लेकर इस देज के धेरों उसी द्यालों की मानों को पाधियों से अलंकरी तो संगीत नाटक अकादमी प्रुसकारियम पद्मी उसन जैसे समानों से नहीं बलगी अपनी अजी संगीत यात्रा के लिए बिस्मिल्ला खां साहाब भाविशी में हमेशा संगीत के ना पून नताव एक अधिकार से सीखने की जी जी विशा को अपनी भीतर जिन्दा रखा